मेरे प्यारे बगवा लोग कैसे हैं आप लोग असा करता है कि आप ठीक होंगे और मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे तो बगवा लोग हम लोग दोज़ार पचीस वाले बीवीडि गायट देख रहे हैं हैं जिसमें से हम लोग आज भूगोल हना भूगोल यानि जिसका नाम है हना भारत संसाधन एबं उद्योग उप्योग भारत भारत के संसाधन एबं उप्योग के बारे में जानेंगे बगवा लोग हना भारत संसाधन एबं उप्योग तो चलिए बगवा लोग हम लोग हना वीडियो शुरू करते हैं अब वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको पता ज़यते हैं कि इसमें आपको 38 question दिया गया कितना दिया गया है फंग लोग 38 question दिया गया अब आपको क्या करना है इस 38 question को हमें answer पताने से पहले आपको जवाब देना है और last way में comment करके ज़रूर बताइएगा कि आपने कितना question का सही जवाब दिया तिससे क्या होगा कि आपका test भी हो जाएगा असासत में chapter भी सीख जाएगे है किने मजडार जी तो चलिए question number अब लोग first देखेंगे देखे question में first क्या कहता है ध्यान से देखेगा बगलो कहता है किस आयोग या फिर committee ने सतत पोस्निय विकास की अब धारना प्रस्थूत की सही option इसका बताईएगा बगलो क्या होगा सही option बता दिये तो चलिए अब हम बताएए इसका सही option होगा हमारा A होगा है ना Bruntland आयोग Bruntland आयोग है ना अगला देखेए बगलो question नमर हम लोग 2 देखते हैं है भरत में puffer a stock कौन बनाता है भरत में puffer a stock कौन बनाता है इसका सही option होगा हमारा option नमर कौन शाद तो A भारतिये खाद निगम है ना चलिए बगलो question नमर हम लोग अब 3 की ओर चलते हैं चलिए देखे question number 3, देखिए क्या करता है, लोह आयस्क है, बताइए, कैसी संसाधन है, इसका सही option होगा हमारा option number B, आ न भी करनी है, संसाधन, option number B, अगला देखिए बहुआ लो, question number 4, देखिए क्या करता है, निम्न में कौन कार्वनिक खनीज है, निम्न में कौन कार्वनिक खनीज है, तिसका सही option बताइएगा क्या होगा बगलो, तिसका सही option है, हमारा option number A, कोईला, कौन है बगलो, कोईला, है न, चलिए, अब हम लोग चलते है, question number 5, देखिएगा बगलो, question number 5, क्या करता है, करता है, नंदा देवी, राष्ट्रिय उद्योग कहा है, तिसका सही option होगा, हमारा option number B, उत्राखंड, है न, उत्राखंड, चलिए, question number 6, करता है, बरंटरलाइंड आयोग संबंधित है, पता ये, किस संबंधित है, सही option इसका बताईएगा बगलो, इसका सही option है, हमारा option number A, समावेशी विकास से, समावेशी विकास से, चलिए, question number 7, देखिए काता है, पर्थम पिर्थिवी सम्मेलन कहां हुआ था, तो option number इसका हो जागा हमारा B हो जागा, रियोडी जेनेरियो, है न, option number B होगा, इसका सही option, चलिए बगलो, question number हम लोग अब 8 देखते हैं, देखिए question number 8 देखिए क्या काता है, काता है, कोईला किस परकार का संसाधन है, इसका सही option होगा हमारा option number A, आ न भी करनी है, संसाधन, है न, चलिए, question number 9 देखिए बगलो, काता है, दूतिय पिर्थिवी सम्मेलन कहां हुआ था, दूतिय पिर्थिवी सम्मेलन कहां हुआ था, इसका सही option होगा हमारा कौन सा? Option number यहां हो जाएगा D हो जाएगा इसका सही answer नहीं दिया है बगलो हना इसका option number D होगा कोई नहीं Newark में भी नहीं हुआ था हना पेरिस में भी नहीं हुआ था मास्कों में भी नहीं हुआ था यह नहीं कह सकते हैं कोई नहीं अगला देखिए बगवालो क्यूशन नमर 10 देखिए क्या कता सवर उर्जा निम्रिखित में से कौन सा संसाधन है इसका सही अप्षन है अमारा अप्षन नमर बी पूना पूर्ती योग चलिए बगवालो क्यूशन नमर हम लोग अब 11 की ओर चलते हैं अब बगवालो अप्षन निवेदन है कि अगर वीडियो अच्छा लग रहा आपके लिए फाइना मंद है तब प्लीज वीडियो को लाइक कर देजिए और जोब तक चैनल को सब्सक्राइब ने किये हैं तब प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए हैं अचलिए हम होते नहीं बन दे किसने कर था बगवलो इसका सही अफ्षन होगा हमारा अप्षन नंबर जिंमर माइन किसा बार्रा कता है निमलिखित प्राकेर्थिक संपताऊं में किसका भंडार सिमित है चैनल कोय लाका कोय लाका है लोगव bless n तेरा देखे, क्या कातता है, डाकू की अर्थिवास्था का संबंद है, पताईए, किसी है बगवलो, इसका सही option होगा, हमारा option no. C, संसाधन के बिदोहन से, संसाधन के बिदोहन से, चलिए बगवलो, क्युष्चा नमर हम लोगा चवुदा देखते हैं, है ना देखे क्यूष्चन नम्बर 14 क्या काता है कता है तटर एक खा से कितने किलोमेटर छेतर सीमा अपबर तक आर्थिक छेतर कहलाते हैं इसका सही option होगा हमारा option नम्बर B होगा 200 NM है ना 200 NM चलिए बगवा लो, question number हम लोग अब 15 देखते हैं question number 15 देखेगा बगवा कता है समूदरी छेत्र में राजनाइतिक सीमा के कितने किलोमीटर छेत्र तक राष्टिय संप्रदा निहित है इसका सही option होगा हमारा option number C 12.2 km तक, 12.2 km तक, है ना, चलिए question number 16 देखते हैं, कता इन में से कौन अजयव संसाधन नहीं है है ना, ध्यान से देखेगा बगवा लोग, नहीं है, कह रहा है नहीं है, तिसका सही option होगा हमारा option number A बनस पत्ती, है ना, बनस पत्ती, option number A चलिए, question number 17 देखते हैं, कते बांधों में जल किस संसाधन बर्ग का उदाहरन है, बांधों में जल किस संसाधन बर्ग का उदाहरन है इसका सही option होगा हमारा option number B संचित, है ना, संचित, चलिए बगवा लो, question number 18 देखते हैं हना, कहता है, देखे question number 18 कि बुरूणटल लाइंड किस देश की परधान मंते रहचुकी है हना, इसका सही option होगा हमारा option number C, Norway, हना, ना, अगला देखिया बगवा लो Q19 काता है इनमें से कौन विकास के अश्तर के अधार पर संसाधन का बर्ग नहीं है इसका सही option होगा हमारा option number D यहीं है option number D ग्यात लिखा है संभाब भी है संचित भी है ब्यक्तिकत भी है यहीं है option number D कि option number 20 देखते हैं कता इनमें से कौन नीजी संसाधन में सामिल नहीं है इसका सही option होगा हमारा option number कांसा तो अप्शन नमबर C, नीजी संसाधन, जिस पर किसी का धिकार नहीं हो, तो अप्शन नमबर C, मंदिर, मकान का धिकार हो सकता है, कार का धिकार हो सकता है, साक्र का धिकार हो सकता है, मंदिर का धिकार नहीं हो सकता, तो मंदिर होगा, चलिए अगरा, क्योशन नमबर 20 देखे क्या है जैव और अजैव सनसाधन बरगे करन का उदाहरन अधार क्या है इसका अप्शन होगा हमारा ऐप्शन option number D होगा, उत्पत्ति के अधार पर संसाधन दो परकार के, जैव और अजैव, चर ये बगो लो, question number 22 देखते हैं, देखे काता question number 22 काता है, कि संसाधन नियूजन के कितने अस्तर होते हैं, तिसका सही option होगा, हमारा option number C, 3 है न, 3 होते हैं, चर ये, question number 23 देखे काता है, स्वामित्व के अधार पर संसाधन के कितने परकार होते हैं, तिसका सही option होगा, हमारा option number D, 4 है न, चर ये, question number 25 देखे काता है, संसाधन का सबसे कीमती संसाधन कौन है संसार का सबसे कीमती संसाधन कौन है संसार का सबसे कीमती संसाधन कौन है इसका सही option है वह लोग हमारा option number B घनीज चरिए question number 26 देखते है वह लोग question number 26 क्या काता है कता है निम्नांकित में कौन प्राकिर्तिक संसाधन नहीं है तिसका सही option बताइए गब होगा लोग क्या होगा तिसका सही option है हमारा option नमर C नगर है नगर नहीं है चलिए question नमर सताय देखे कता है पर्थम पिर्थिवी सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया था तिसका सही option होगा हमारा option नमर D ब्राजील में पर्थम पिर्थिवी सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया था तो ब्राजील में चलिए बगलो question नमर सताय देखे कता है दी पॉपुलेशन बम नामक पूस्तक किस बर्ष परकासित हुई थी तिसका सही अप्शन होगा हमारा अप्शन नमर बी 1968 हिस्वे में 1968 हिस्वे में अगला देखिये बगदो कहता है है ना क्योचन नमर 29 निमली खित में कौन समुदायक संसाधन नहीं है है ना इसका सही अप्शन होगा हमारा अप्शन नमर सी किर्शी भूमी किर्शी भूमी अगला देखिये क्योचन नमर हम लोग देखते हैं 30 देखते हैं देखिये गब होगा लोग क्योचन नमर 30 है ना अध्यान से बनाईएगा कता हमारा साझा भभिस क्या है इसका सही option बताइएगा क्या होगा तो option No हमारा होगा B होगा एक पूस्तक है हमारा साझा भभिस एक पूस्तक है है ना चलिए, IQ. अनमर रेखती देखेगा कता ब्हारत का लद्दाक छेतर किस संसाधन में धनी है जो लद्दाख है ना भारत में वहाँ सबसे ज़्यादा कौन सा संसाधन मिलता हना यह कह रहा है तब बताइए इसका सही अप्षन होगा हमारा अप्षन नमबर C सांस्कृतिक बिरासत सांस्कृतिक बिरासत अगला देखे बहुआ लो क्योशन नमबर 32 कता है किस प्राकिर्दिक संसाधन का भंडार सीमित है जिसका सही अप्षन होगा हमारा अप्षन नमबर A खनी जतेल का खनी जतिल का संसाधन मन भंडार क्या है सीमित है आगला देखे बहुआ लो क्योशन नमबर 33 तेखे कता है उन्हें 92 में तिर्थिये पिर्थिवी समेलन किस सहर में हुआ था जिसका सही option होगा हमारा option number B Rio de Janeiro है ना Rio de Janeiro जो कहां पड़ता है ब्राजील में है ना अगला देखे question number 34 राजस्थान में किस संसाधन की कमी है राजस्थान में किस संसाधन की कमी है जिसका सही option होगा हमारा option number C जल संसाधन है ना जल संसाधन का राजस्थान में किया कमी है अगला देखे question number 35 मचहरयोग के है ना आस्तित्व को खातरे में कौन डाल सकता है जिसका सही option है हमारा option number D दूसित जल है ना दूसित जल चलिए बगवलो question number हम लोग 26-36 देखते हैं question number 36 काता है ज्वारिये उर्जा किस परकार के संसाधन का उधारन है जिसका सही option होगा हमारा option number A ना भी करनी है संसाधन अगला देखे बगवलो question number हम लोग संसाधन question number 37 काता है A small is beautiful नामक पुस्तक के लिखा कौन है इसका सही option होगा हमारा option number B होगा हना सुमेशर सुमेशर अगला देखे बगवलो question number 38 काता अंदोलन के परनेता है इसका सही option होगा हमारा option number C सुंदरलाल बहुगूना तो यह था लोग आज के चेप्टर का हमारा 38 क्योश्चन अब आपके कमेंट करके बताईए कि आपने कितना सही बनाया आपसे कितना सही बन पाया और लोग वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए आप चैनल को सब्सक्राइब क करनी है कि क्या आप मैत पढ़ना चाहते हैं मैत का अबजेक्टिव हाना क्या आप मैत का अबजेक्टिव पढ़ना चाहते हैं हाना अगर मैत का भी अबजेक्टिव पढ़ना चाहते हैं तर प्लीज कमेंट में बताईए कि चालो किया जा या नहीं हाना और यह भी बताईए कौन सा चेप्टर सबसे पहले आप लोग पढ़ना पसंद करेंगे कमेंट में हमें जरूर बताइए बहुगा लोग फिर हम मैत का भी अउजेक्टिव चालू कर देंगे तश्चा लिए आज के वीडियो में बस इतना है बहुगा लोग फिर मिलते हैं हम लोग हम आगले वीडियो में तब तक के लिए जाए हिंद